तो चलिए बच्चों, स्वागत है आपका Easy Learning की नई वीडियो में। इस वीडियो में बच्चों हम लोग टर्म टू की शुरुआत कर रहे हैं हिस्ट्री के चैप्टर टू से, यानी Nationalism in India. ठीक है, हिस्ट्री में सिर्फ एक ही चैप्टर आ रहा है, इसी चैप्टर से शुरू करेंगे। बच्चों एंड तक वीडियो को देखिएगा, वीडियो में आपसे टू या थ्री क्वेश्चन पूछे जाएंगे, उनके आंसर कमेंट बॉक्स में दीजिएगा। जैसे ही चैप्टर कंप्लीट होता है हर वीडियो में कुछ क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, जो भी बच्चा इसके करेक्ट आंसर्स देता है सारे दो या तीन बच्चों को मैं अपनी तरफ से गिफ्ट पहुंचाऊंगा। ठीक है, तो बिना किसी देरी के शुरू करते हैं बच्चों चैप्टर को, और प्लीज़ एंड तक वीडियो को ज़रूर देखिएगा, इससे आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा और ज़्यादा बड़ी वीडियो नहीं करूँगा, टेन टू ट्वेल्व मिनट्स की वीडियो होगी। ठीक है, चलो बच्चों, Nationalism in India सबसे पहले समझते हैं इसका मतलब क्या है। तो बच्चों Nationalism in India का मतलब है कि हम एक नेशन स्टेट को बनाएं, यानी एक ऐसा स्टेट जहाँ पे वहाँ के सारे लोगों में, ठीक है, देखो सारे लोगों में अपने देश के प्रति प्यार हो, ठीक है, वो अपने आप को एक ही देश का मेंबर मानते हो, यानी कॉमन आइडेंटिटी को शेयर करते हो और उनमें बिलोंगिंगनेस हो कि हम एक दूसरे को बिलोंग करते हैं। ठीक है, इसे कहते हैं नेशनलिज्म। अब इस चैप्टर में हम पढ़ने क्या क्या वाले हैं इसको देखते हैं बेटा। इस चैप्टर में सबसे काम की चीज़ है बेटा महात्मा गांधी जी। ठीक है, महात्मा गांधी जी, हम महात्मा गांधी के बारे में पढ़ेंगे कि महात्मा गांधी ने यहाँ पे कौन-कौन से <clears throat> movement चलाए। ठीक है, तो उनके मूवमेंट्स में हम non cooperation movement, civil disobedience movement के बारे में पढ़ेंगे। इसके अलावा लोगों की कलेक्टिव बिलोंगिंग्स के बारे में पढ़ेंगे कि कैसे वो शुरू हुई और इससे रिलेटेड जितने भी इवेंट्स थे वो पढ़ेंगे। हम नए सिंबल्स पढ़ेंगे, न्यू सिंबल्स मिलने, पढ़ने को मिलेंगे हमें, नए साइंस या नए आइडियाज़ जिनसे नेशनलिज्म को बढ़ावा मिला। इसके अलावा कैसे इंडिया में ये नेशनलिज्म या इस तरीके की कॉन्शियसनेस डेवलप हुई और कुछ कॉमन पॉइंट्स जिनके बेसिस पर कॉलोनी में, यानी जो इंडिया कॉलोनी थी ब्रिटिश की, इसमें नेशनलिज्म कैसे डेवलप हुआ इसके बारे में जानेंगे। हम एंटी कॉलोनियल मूवमेंट्स के बारे में पढ़ेंगे, यानी अंग्रेजों ने जो कॉलोनी बनाई उसके अगेंस्ट में, उसको ख़त्म करने के लिए हमने क्या-क्या मूवमेंट शुरू करे इसके बारे में। ठीक है बच्चों, बिना किसी देरी के आ जाते हैं शुरू पे। Nationalism in India topic number one पर आते हैं, Nationalism in India पर। देखिए बच्चों, effects of world war one in India. जो वर्ल्ड वॉर वन हुआ था नाइनटीन फोर्टीन में शुरू हुआ, एटीन तक चला। इस वर्ल्ड वॉर में यूरोप की कंट्रीज आपस में लड़ी, लेकिन इसका असर दुनिया भर पे देखने को मिला। ब्रिटेन ने भी इसमें पार्टिसिपेट करा था क्योंकि ब्रिटेन मेन ग्रुप था, ठीक है, एलिस का।
तो ब्रिटेन ने अपने वॉर के एक्सपेंडिचर को बढ़ाने के लिए इंडिया में क्या करा, इनकम टैक्स इंट्रोड्यूस करा और बाकी टैक्सेस को बढ़ा दिया। अब बच्चों जब टैक्स बढ़ेंगे तो खाने पीने की चीज़ें महंगी हो जाएंगी, तो प्राइस बढ़ गए। इवन 1913 से 18 के बीच में प्राइस डबल तक हो गए। इसकी वजह से कॉमन लोगों को बहुत ज़्यादा दिक्कत देख झेलनी पड़ी। अगर इतना ही होता तो भी कोई बात नहीं थी, लेकिन ज़बरदस्ती लोगों को, गांव के लोगों को ज़बरदस्ती आर्मी में रिक्रूट कर दिया गया। इसे फोर्स रिक्रूटमेंट कहा गया। यानी उन्हें बोला आप हष्ट-पुष्ट हो, चलो लड़ने हमारी तरफ से, यानी हम आपको कुछ अवार्ड ववार्ड दे देंगे, आपको प्राइज़ दे देंगे, आप हमारी तरफ से लड़ो। इसके अलावा क्या हुआ, अब जब जितने भी युवा थे, ये देख रहे हो आप सारे के सारे आर्मी में जा रहे हैं लड़ने के लिए, तो ऐसे में क्रॉप तो हो नहीं पाएगी प्रॉपर, क्योंकि किसान तो बचा नहीं, तो क्रॉप फेलियर हो गया बहुत सारे पार्ट्स में। इसकी वजह से फूड शॉर्टेज हो गई, यानी खाने की कमी हो गई। फिर अगर हम बात करें तो 12 से 13 मिलियन, यानी 1.2 करोड़ से लेके 1.3 करोड़ लोग फेमाइंस में मारे गए और एपिडेमिक में मारे गए। अब फेमाइन क्या होती हैं, जब बहुत बड़े लेवल पर अकाल पड़ता है, खाने पीने की कमी होती है, एपिडेमिक कहते हैं बहुत बड़े लेवल पर बीमारी का फैलना। तो इनसे बहुत सारे लोग मारे गए। अब क्या हुआ, इस स्टेज पर नए नए लीडर अपीयर हुए। इनमें से एक नए लीडर के बारे में हम पढ़ेंगे जिनका नाम है महात्मा गांधी। ठीक है, इन्होंने एक नया मोड दिया हमें स्ट्रगल करने का कि किस तरीके से हमें विरोध करना है। चलिए बच्चों देखते हैं, हम नेक्स्ट टॉपिक पर आते हैं, हम हमारे नेक्स्ट टॉपिक की तरफ बढ़ते हैं, द आइडिया ऑफ सत्याग्रह। देखिए बच्चों, आप लोगों के लिए मैं अलग-अलग तरीके से लेकर आ रहा हूँ। ये बुक है द बर्थ ऑफ सत्याग्रह। ये देख रहे हैं ना महात्मा गांधी, ये भी महात्मा गांधी है, ये महात्मा गांधी हैं साउथ अफ्रीका वाले, ठीक है, जहाँ उन्होंने सत्याग्रह की शुरुआत करी थी। तो सत्याग्रह हुआ क्या था, महात्मा गांधी गए थे साउथ अफ-, साउथ अफ्रीका, वहाँ पर वो ट्रेन में थे और इंडियन यानी रंगभेद की वजह से अपार्थाइड की प्रॉब्लम थी वहाँ पे। अपार्थाइड यानी रंगभेद, इस अपार्थाइड की वजह से उन्हें ट्रेन से उतार दिया गया। तो उन्होंने वहाँ पे एक मूवमेंट शुरू करा ताकि अपार्थाइड को ख़त्म किया जाए। इसको नाम दिया उन्होंने सत्याग्रह। सत्याग्रह क्या है? सत्य मतलब ट्रुथ, सत्य मतलब ट्रुथ, और आग्रह मतलब किसी से रिक्वेस्ट करना। तो इन्होंने क्या कहा महात्मा गांधी ने सत्याग्रह के बारे में कि सत्याग्रह एक ऐसा आइडिया है जिसमें हम सत्य की ताकत पे जोर देते हैं और हम सत्य की खोज करते हैं कि क्या चीज़ सही है। अगर आपका कारण बिल्कुल सत्य है यानी ट्रू है, तो ऐसे में आपको इनजस्टिस से लड़ने के लिए किसी भी तरीके की फिजिकल फोर्स की ज़रूरत नहीं है, यानी आपको लड़ने की ज़रूरत नहीं है। अगर कोई आपके सामने एनिमी भी है, आप सत्य पर हो तो आप अपने सत्य पर टिके रहो, आपको उस ऑपरेसर से युद्ध करने की, फाइट करने की कोई ज़रूरत नहीं है। एक सत्याग्रही अपने युद्ध को जीत सकता है बिना किसी हिंसा के। आप मत लड़ो, आप तब भी जीत सकते हो। ये जो सत्याग्रह है, सत्याग्रह में जो ऑप्रेस्ड व्यक्ति है यानी जो दबाया जा रहा है, उसका कंसाइंस, कंसाइंस मतलब होता है अपना संज्ञान, अपनी अंतरात्मा, ठीक है। तो उस दबे हुए आदमी की अंतरात्मा दबाने वाले व्यक्ति यानी ऑपरेसर के अंतरात्मा को अपील करेगी कि ट्रुथ देखो, सत्य क्या है, सत्य को देखो, उस अकॉर्डिंग काम करो, उसके ऊपर ज़बरदस्ती सत्य थोपा नहीं जाएगा, ठीक है। जैसे सपोज करो, मान के चलो, आ, अभी हम बात करते हैं गवर्नमेंट ने थ्री फॉर्म बिल लेकर आए, तो जो किसानों का जो आंदोलन था उसमें बहुत तरीके की अलग अलग चीज़ें चली। अगर वो सत्य पर थे तो उन्हें हिंसा की ज़रूरत नहीं पड़ती, वो सिर्फ सरकार के सामने अपील करते तो सरकार को एक ना एक दिन मजबूर होकर सत्य देखना पड़ता और फिर उसके बाद सरकार उसी अकॉर्डिंग रिएक्ट करती, ठीक है। आते हैं बच्चों गांधी जी और सत्याग्रह। अब बात करते हैं गांधी जी के बारे में। तो पहला क्वेश्चन राइज होता है, आपको बताना है कि महात्मा गांधी साउथ अफ्रीका किस ईयर में गए थे और किस काम से गए थे, ठीक है। Question number one, Mahatma Gandhi South Africa कब गए और किस काम से गए, ठीक है। शुरू करता हूँ मैं यहाँ पर। देखिए सत्याग्रह के बारे में हमने जान लिया। 1915 में महात्मा गांधी साउथ अफ्रीका से इंडिया वापस लौट कर आए। ऐसा नहीं था कि इससे पहले लौट के नहीं आ रहे थे, गए थे, बीच में लौट कर आए, फिर वापस चले गए, फिर वापस लौट आए, फिर वापस चले गए, फिर वापस लौट आए, ऐसे कहानी चल रही थी। वहाँ पे परमानेंटली रुके हुए बसे हुए नहीं थे, ठीक है ना। ऐसा मत सोच लेना कि वहीं पे बस गए थे जाकर उसके बाद लौट के नहीं आ रहे थे। ये इंडिया में आए 1915 में। इन्होंने साउथ अफ्रीका में जो सक्सेसफुल सत्याग्रह मूवमेंट शुरू करा था, जब ये इंडिया लौट कर आए तो ये चाहते थे पॉलिटिक्स को ज्वाइन करना, ठीक है। तो बच्चों इन्होंने गोपाल कृष्ण गोखले, ठीक है, इनके पास गए। गोपाल कृष्ण गोखले इन्हें अपना गुरु बनाया और इनसे कहा कि मुझे पॉलिटिक्स ज्वाइन करनी है। उन्होंने कहा कि ठीक है, पॉलिटिक्स ज्वाइन करना चाहते हो तो उससे पहले एक बार इंडिया को घूम लो कि इंडिया है कैसा, इंडिया के बारे में जान लो, इंडिया के लोगों के बारे में, उनकी पीड़ाओं के बारे में। इंडिया घूमने निकले, घूमने निकले तो अभी इन्हें लगा कि हमारे यहाँ पे तो भैया लोगों के पास पहनने को कपड़ा ही नहीं है, इसीलिए उन्होंने फिर तब से धोती अपना ली कि अब मैं भी तब तक वस्त्र नहीं पहनूंगा जब तक हमारे देश के हर व्यक्ति के पास कपड़े नहीं होंगे। चलिए क्वेश्चन नंबर टू, ठीक है, क्वेश्चन नंबर टू के लिए तैयार रहिए बच्चों। क्वेश्चन नंबर टू है कि 1916 में जो Champaran movement हुआ, महात्मा गांधी को चंपारण के लिए किसने बुलाया, ठीक है, किसने कॉल आउट किया, ठीक है। क्वेश्चन नंबर टू, कमेंट बॉक्स में दीजिएगा आंसर। ये पढ़ते हैं। 1916 में क्या हुआ, बिहार में इंडिगो की खेती कराई जाती थी किसानों से ज़बरदस्ती, उनसे कॉन्ट्रैक्ट करा लिया जाता था और उस पर खेती करा ली जाती थी। इसकी वजह से किसानों के पास ना तो फूड आ पाता था, उनकी ज़मीन की जो फर्टिलिटी है वो डिग्रेड हो जाती थी। इसके अलावा अगर हम बात करें तो अंग्रेज़ थे, अंग्रेज़ ही ये इंडिगो ख़रीदा करते थे, नील को ख़रीदा करते थे बहुत कम रेट में, ताकि यूरोप की इंडस्ट्रीज़ को बेच के अच्छा खासा प्रॉफिट कमा सके। तो बेचारे यहाँ के किसान परेशान थे। महात्मा गांधी ने यहाँ पे पहला सत्याग्रह इनिशिएट करा। मैप के बेसिस पे मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है, यहाँ फर्स्ट सत्याग्रह शुरू किया गया जो कि बहुत सक्सेसफुल रहा। इसके बाद महात्मा गांधी 1917 में खेड़ा गए, जो कि उनके होम स्टेट यानी गुजरात में है। <clears throat> वहाँ पे क्या था, जो किसान थे उनकी फसल फेल हो गई थी, सरकार उनके टैक्स माफ़ नहीं कर रही थी, उनसे फ्री में काम कराया करती थी। इस टर्म को कहते हैं बेगार, B E G A R, तो उनसे बेगार कराया करती थी। तो महात्मा गांधी को बुलाया गया, महात्मा गांधी खेड़ा गए, उन्होंने वहाँ पे नॉन वहाँ पे सत्याग्रह मूवमेंट की शुरुआत करी। ये भी काफ़ी सक्सेसफुल रहा, ये भी काफ़ी सक्सेसफुल रहा। ठीक है, 1918 में अपने ही होम स्टेट के अहमदाबाद शहर में कॉटन मिल वर्कर्स की स्ट्राइक में जाकर इन्होंने तीसरा सत्याग्रह शुरू करा। कॉटन मिल वर्कर इनके ही जानने वाले दोस्त थे। वेजेस के लिए, बच्चों की वेजेस इम्प्रूव करने के लिए कि वेजेस कैसे इम्प्रूव किए जाएं, है ना, और वर्किंग कंडीशन को इम्प्रूव करा जाए, इसके लिए महात्मा गांधी को बुलाया गया। महात्मा गांधी को लगा कि मेरे दोस्त हैं, मेरी बात सुन लेंगे, लेकिन उन्होंने सुनने से मना कर दिया मिल वर्कर्स ने। तो महात्मा गांधी गेट के बाहर बैठ गए, स्ट्राइक कर दी, काम बंद, है ना, कि कैसे भी कर कर हम अपने वो सुधारेंगे। तो उन्होंने यहाँ पर भी सत्याग्रह करा, जो कि ये भी काफ़ी सक्सेसफुल रहा। बच्चों ये जो पीरियड था, इस पीरियड में महात्मा गांधी को नेशनल लीडर बना दिया इन सत्याग्रहों ने। ठीक है, चलो बच्चों इधर देखते हैं, ज़रा ध्यान से देखना, मैं आपको कुछ दिखा रहा हूँ। इन इमेजेस को देखो ज़रा अच्छे से। देखो सबसे पहले चंपारण की इमेज, जिसमें मोहनदास अब महात्मा बने। ठीक है, चंपारण के बाद ही आपका क्वेश्चन नंबर थ्री, महात्मा गांधी को महात्मा के टाइटल किसने दिया? इनका नाम तो मोहनदास करमचंद गांधी था, तो महात्मा का टाइटल इन्हें किसने दिया? ठीक है, यही इसी के बाद ये नेशनल लीडर की इमेज बनी, Kheda and then Ahmedabad mill strike. इसके बाद बच्चों आते हैं नेक्स्ट टॉपिक पर। देखिए इसके बाद क्या हुआ, 1919 में एक सत्याग्रह शुरू किया गया Rowlatt Act के अकॉर्डिंग। तो Rowlatt Act क्या था ये जानना बहुत ज़रूरी है, तभी तो जानेंगे कि Rowlatt Act का सत्याग्रह क्या था। आते हैं बच्चों Rowlatt Act के बारे में। देखिए हुआ क्या, 1918 में जब वर्ल्ड वॉर वन ख़त्म हुआ तो जो आर्मी में ले आए गए युवा थे, जब वो लौट कर आए, कई तो मारे गए थे। उन्होंने आके डिमांड करी कि आपने हमसे प्रॉमिस करा था आप हमें कुछ पे करोगे तो दो।
अंग्रेज़ सरकार इसके मतलब दे ही नहीं रही थी कुछ भी, ना तो हमें छूट दे रही थी, ना हमें कंसेशन दे रही थी पॉलिटिकल, है ना, ना हमें राइट्स दे रही थी। तो पंजाब रीजन में मेनली कहाँ पर, पंजाब रीजन में बहुत सारे एंटी कॉलोनियल एक्टिविटीज़ अराइज होने लगी, ठीक है, और बहुत सारे मूवमेंट शुरू होने लगे, लोग ऑर्गेनाइज होने लगे। तो इन्होंने क्या करा, बहुत जल्दी में इंपीरियल लेजिस्लेटिव काउंसिल या हम कहें ब्रिटिश सरकार ने एक लॉ पास कर दिया गांधी जी के सत्याग्रह के आइडिया के अगेंस्ट, ठीक है, कि गांधी जी का जो सत्याग्रह चला इसके अकॉर्डिंग बहुत जल्दी से एक आइडिया पास कर दिया उन्होंने, लॉ पास कर दिया। सरकार ने इसमें क्या करा, पॉलिटिकल एक्टिविटीज़ को दबाने के लिए बहुत ज़्यादा पावर दे दी गई सरकार को कि कैसे भी कर कर यहाँ की पॉलिटिकल एक्टिविटीज़ को दबाना है, ठीक। इसमें क्या किया गया, इसमें कहा गया कि अगर कोई भी व्यक्ति किसी भी तरीके की रेवोल्यूशन में, क्रांति से जुड़ा हुआ, तो उसे बिना किसी ट्रायल के, बिना किसी जज के सामने पेश करे दो साल के लिए जेल में डाल दिया जाएगा, ठीक है बच्चों। आपके लिए मैं देखो ये ढूंढ के लाया था imperial legislative council black bill, इसी Rowlatt Act को ब्लैक बिल के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है। तो बच्चों हुआ क्या इसमें, फिर पंजाब में दो व्यक्ति थे, एक का नाम था सैफुद्दीन किचलू और एक का नाम था डॉक्टर सतपाल। तो दोनों को गिरफ्तार कर लिया गया और दोनों वहाँ की बहुत इंपॉर्टेंट पर्सनालिटी थे, जिसकी वजह से जब उन्हें गिरफ्तार किया गया तो वहाँ पे बहुत सारे दंगे फैल गए। उसके बाद वहाँ जलियांवाला बाग मैसेकर वगैरह हुआ, उस सबको हम नेक्स्ट पार्ट में पढ़ेंगे। आज के पार्ट में सिर्फ इतना ही। अगर आपको कुछ भी अच्छा लगा हो तो प्लीज़ अपना सपोर्ट बनाए रखिएगा। सिर्फ इतना कर दीजिए, मेरे लिए सिर्फ इतना करिए कि आप प्लीज़ वीडियो को पूरा देखा करिए, आपको कुछ ना कुछ। और नोट्स के लिए बच्चों टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिएगा, मैं नोट्स वहाँ पर अवेलेबल करा दूंगा। मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट में।